हिंदी वाला क्वेश्चन समझ आ गया आप लोगों को? ठीक है। त वर्ग के बाद आप लोगों का क्या था, उसमें आप लोगों का माँ था, ठीक है। और म आप लोगों का किसका होता है, ये आप लोगों का होता है प वर्ग का पांचवा, ठीक है। फिर ये आप लोगों का जो फर्स्ट होगा ये अपने पांचवें में कन्वर्ट हो जाएगा, वो आप लोगों का न होगा। ओके जी, तो ये ध्यान रखेंगे आप लोग। ओके, तो आज का टॉपिक आप लोगों का हिस्ट्री का है। हिस्ट्री की क्लास हम पढ़ेंगे अभी। हिस्ट्री में जो टॉपिक हम पढ़ रहे थे हमारा कंप्लीट हो गया था बिंदुसार तक। बिंदुसार के बाद मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि इसका बेटा होगा आगे जिसका नाम होगा अशोक। अशोक के बारे में आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा क्योंकि अशोक के ऊपर आपको क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे, बाकी कुछ आए ना आए अशोक जरूर आता है, ठीक है। तो अशोक जो आप लोगों का था टू सेवेंटी टू में क्या मैंने आप लोगों को बताया था, बिंदुसार की मृत्यु हो गई थी। तो उसके बाद आप लोगों का अशोक आएगा। दो साल के बाद आप तीन साल तक गृह युद्ध रहेगा वहाँ पे। कब इसकी डेथ हुई थी? टू सेवेंटी टू में, ठीक है। अशोक के कितने भाई थे? एक सौ एक। टोटल कितने भाई थे? एक सौ एक। एक सौ एक में से नब्बे को ये मार देगा, इनके साथ तीन साल गृह युद्ध में इनको ख़त्म कर देगा जो भी होमवार होंगे। तो उसके बाद तीन साल के बाद अशोक खुद गद्दी पर बैठेगा। और कब का टाइम आएगा? I think उसका टू सिक्सटी नाइन का टाइम आएगा, ठीक है। टू सिक्सटी नाइन में अशोक आप लोगों का क्या होगा, ये सम्राट बनेगा। तो यहाँ से आप लोगों का अशोक यहाँ पे तीन साल का जो गृह युद्ध लड़ेगा, अपने भाइयों को मारेगा, निन्यानवे भाइयों को मारेगा। इस पे क्वेश्चन पूछा जाता है कि तीन साल के गृह युद्ध में या अशोक को उसके साम्राज्य तक या गद्दी तक पहुंचाने में किसकी ज़्यादा मदद, किसके द्वारा ज़्यादा मदद की गई थी, मतलब हेल्प किसकी की गई थी। तो याद रखना आप लोगों ने, चाणक्य का एक शिष्य होगा जिसका नाम होगा राधागुप्त, ठीक है। इंपॉर्टेंट पर्सन है आप लोगों का राधागुप्त। चाणक्य का कभी आप लोगों ने सीरियल देखा हो तो ये वाला वर्ड काफ़ी दिखता है, राधागुप्त। राधागुप्त जो आप लोगों का होगा ये हेल्प करेगा किसकी? अशोक की। अशोक की हेल्प क्यों करेगा? अशोक की हेल्प करेगा अपने निन्यानवे भाइयों को मारने की, और इन निन्यानवे भाइयों को मारने के बाद अशोक को एक बड़ा सा साम्राज्य दिलाने की, ठीक है। अब अशोक के कितने भाई थे? ये टोटल मिला के कितने भाई थे? एक सौ एक। अब एक सौ एक में से निन्यानवे मार दिए, अब बचा कौन? बचा सिर्फ एक। अब वो क्या नाम था, उसका नाम क्या था? उसका नाम था तीसा, टी I S A. ये भी इसका भाई था। ये क्यों मारा, क्यों नहीं मारा इसको? क्योंकि ये उसका रियल ब्रदर था, बाकी सबको मार देता है ये, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, ये जो आप लोगों का तीसरा होगा, ये तीसरा बाद में कहाँ का राजा बनेगा? ये बनेगा I think सिंगाई या सिंगल, ऐसा नाम होगा एक, मुझे याद नहीं आ रहा एग्जैक्ट नाम, याद रखना सिंगल या सिंघाई, ऐसा सिंघाई या सिंगल, ठीक है, यहाँ का राजा होगा। क्योंकि ये जो आप लोगों का इम्पोर्टेंट है इसलिए, क्योंकि इसके जो अशोक के आगे बेटे होंगे, सॉरी बेटा और बेटी होंगे, जिनका नाम बताऊंगा आगे मैं, इनको भेजेगा कहाँ पे, इस जगह पे Bodh dharma का प्रचार करने के लिए, ठीक है। ये छोटी सी इसकी डेफिनेशन थी जिसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। तो इसके बेटी और बेटी का नाम था, याद रखो क्या था उनका नाम, महेंद्रा, हाँ महेंद्रा, बेटी का नाम था I think Mahendra, और बेटे का नाम था सिंहमित्रा, सॉरी सिंह नहीं होगा, संघमित्रा होगा, संघमित्रा। ये नाम है, आप लोगों को याद रखने चाहिए, ये आप लोगों को भूलने नहीं चाहिए, ठीक है, जैसे मुझे भूल रहे हैं आप लोगों को नहीं भूलने चाहिए ये, ठीक है। अशोक के बारे में पढ़ना स्टार्ट करें, ये छोटी सी डेफिनेशन है अशोक के बारे में, जहाँ से तीन चार क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन तो अशोक को जो कार्यकाल है वो कब मिला था, 269 में। इसके बाप की मृत्यु कब हुई थी, 272 में। सिंहासन तक पहुंचने में इसको कितने भाइयों की बलि देनी पड़ी, अब मार दिया तो बलि ही हुई एक तरह की, निन्यानवे भाइयों की। मदद किसने की, चाणक्य का एक शिष्य हुआ करता था जिसका नाम था राधागुप्त, उसने मदद की थी। इसके बाद इसका भाई था जो बच गया था, उसका नाम तीसा था, सिंघाई का राजा या सिंघल का राजा हुआ करता था। इसके जो बेटा बेटी थे अशोक के, जिनका नाम था महेंद्र और सिंहमित्रा, इनको ये भेजेगा बाद में कहाँ पे, इसी जगह पे अपने भाई के यहाँ पे। या आप लोगों ने याद रखना है सिंघल होगा, सिंघल ही होना चाहिए इसका नाम, क्योंकि सिंघाई का तो कोई इसमें वर्णन नहीं है। आप लोगों ने सिंघल ही याद रखना है, और सिंघल नहीं होगा ऑप्शन में तो श्रीलंका तो होना ही चाहिए, क्योंकि इसके बेटा बेटी श्रीलंका भी गए थे, ठीक है। दोनों में से एक वर्ड आप लोगों को मिल जाएगा, ये ध्यान रखना आप लोगों ने, ठीक है। धम्मा जो आप लोगों का था वो इसी के द्वारा प्रचार किया गया था, इसके बेटा और बेटी के द्वारा। अब अशोक के बारे में पढ़िए, यहाँ पे अशोक का जो कार्यकाल है वो कितना रहेगा, किस तरह का रहेगा, कैसा इंसान था, आप लोगों को पता लगेगा। 269 बीसी से लेके 232 बीसी तक आप लोगों का जो महान सम्राट अशोक है ये सिंहासन पे बैठेगा। नाम की जानकारी इसकी कहाँ से मिलती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों का, आप लोगों को पता ही होना चाहिए कि अशोक के बारे में या अशोक के नाम के बारे में कैसे जानकारी मिली थी। इसका एक, ठीक है, इसका एक मास्की इंस्क्रिप्शन था, इंस्क्रिप्शन था, वहाँ पे अशोक का नाम लिखा गया है, ठीक है, मास्की इंस्क्रिप्शन, और वहाँ पे अशोक को लिखा गया है अशोक वर्ध, अशोक का नाम अशोक वर्ध बताया गया है, ठीक है। इसके बाद आप लोगों ने याद रखनी है गुजरात की इंस्क्रिप्शन, ठीक है, गुजरात की इंस्क्रिप्शन, या गुजरात की नहीं होगी वो कहाँ की है, गुजरात की तो उस, उस पर तो नहीं मिला था, नाम नहीं मिला था। हाँ, ये वाली गुर्जरा इंस्क्रिप्शन, ये इंपॉर्टेंट है। गुजरात मत, वहाँ पे एग्जाम्पल में आप लोग, सॉरी ऑप्शन में गुजरात भी होगा, बट आप लोगों ने गुर्जरा इंस्क्रिप्शन का नाम याद रखना है, जहाँ पे इसके बारे में अशोक का नाम बताया गया है, ठीक है। तो वहाँ पे आप लोगों का जो अशोक है उसको अशोक राजा के नाम से संबोधित किया गया है, या इसको आप लोगों ने याद रखना है देवनाम, देवनाम प्रियदर्शी Ashoka के नाम से पुकारा गया है, ठीक है। तो ये दोनों जो नाम आप लोगों को दिख रहे हैं, इन दोनों नामों को आप लोगों को याद होना चाहिए, ये आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा इसकी शादी किससे हुई थी अशोक की, वाइफ का नाम कभी कभार पूछ लिया जाता है, तो याद रखना आप लोगों ने, इसका नाम था महादेवी। महादेवी जो आप लोगों की थी, ये राजकुमारी कहाँ की होगी? ये होगी प्रिंसेस ऑफ उज्जैन, उज्जैन की राजकुमारी, प्रिंसेस ऑफ उज्जैन। इसी राजकुमारी से, महादेवी से इसको एक बेटा और एक बेटी प्राप्त होंगे। बेटे का नाम अभी मैंने आप लोगों को बताया क्या, महेंद्रा बताया था, और बेटी का नाम आप लोगों ने याद रखना है सिंघमित्रा। दोनों के ऊपर कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक में से यहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं। इन्होंने आपका बुद्धिज़्म धर्म को स्प्रेड किया, फैलाया था, आप लोगों ने याद रखना है जगह का नाम सिंघल और श्रीलंका, ठीक है। सिंघल ही होगा, शिंघाई नहीं होगा वहाँ पे, जितना मुझे आइडिया है, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा सिंघल का राजा कौन था, तीसा, इसका भाई, उसका याद रखना। अशोक यहीं पे नहीं रुकेगा, इसकी एक और शादी भी होगी। पहली शादी करने के बाद एक और शादी करेगा, दूसरी शादी करेगा। जिनसे ये दूसरी शादी करेगा उनका क्या नाम होगा ये भी याद रखना है आप लोगों ने। उनका नाम होगा कोरीवाकी या कारुवाकी भी याद रखो। कोरीवाकी मिलेगा आप लोगों को कुछ एक किताबों में, बट आप लोगों ने याद रखना है कारुवाकी। क्यों? क्योंकि जो आप लोगों की एन सी ई आर टी है और आप लोगों का जो स्पेशल एडिशन है इसका एंशिएंट हिस्ट्री का, उसमें कारुवाकी दिया गया है। तो कारुवाकी कहाँ की है? तो आप लोगों की कलिंगा की ये प्रिंसेस होगी, कलिंगा की राजकुमारी होंगी ये, ठीक है। कलिंगा आज के समय में कहाँ पे है? उड़ीसा में है। स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है, याद रखना आप लोगों ने इसको भी, ठीक है। कारोवाकी के नाम से, कारोवाकी से कुछ प्राप्त हुआ जी, एक बेटा प्राप्त हुआ इनको, नाम क्या था उसका? कुणाल। बाद में यही उत्तराधिकारी बनेगा, कहाँ का? मगध का उत्तराधिकारी बनेगा।
तो इसी कुणाल का एक ग्रैंडसन होगा जिसको आप लोगों ने याद रखना है Dasharath. Most important question Magadha dynasty का, दशरथ। दशरथ के बारे में पूछा जाता है कि दशरथ किसका ग्रैंडसन था, तो कुणाल का अगर पुत्र हुआ, ठीक है, तो ये ग्रैंडसन तो Ashoka का हुआ, ठीक है, तो इसका पुत्र दशरथ है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, दशरथ, ठीक है, उत्तराधिकारी बनेगा, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसके ऊपर बन सकते हैं आप लोगों को, जिसके ऊपर क्वेश्चन बनेंगे आप लोगों को याद रखना, जैसे आप लोगों ने याद रखना है 261, ज़्यादा अशोक ने खास नहीं किया, कुछ काम इसने किए हैं, जैसे इसका कलिंगा वार है। कलिंगा वार मैंने आप लोगों को कहा कलिंगा कहाँ है आज के समय में, कलिंगा आज के समय में आप लोगों का उड़ीसा है। कलिंगा की यहाँ पे ये वार होगी, कलिंगा युद्ध होगा आप लोगों का। तो इसके साथ एक ही बैटल लड़ी जाएगी, आपसे पूछा जाएगा सम्राट अशोक के द्वारा एकमात्र कौन सा युद्ध लड़ा गया था, तो कलिंगा का युद्ध लड़ा गया था। बाकी जो युद्ध लड़े गए थे वो अपने भाइयों के साथ लड़े गए थे निन्यानवे, वो गृह युद्ध है, उनको किसी युद्ध में काउंट नहीं करते हैं, ठीक है। तो इसके बाद उससे कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप लोगों ने याद रखना है। ऐसे लिख लो पहले, only a battle by Ashoka, ठीक है। कैपिटल क्या होगी कलिंगा की, कई बार पूछी गई है, तोशाली। कैपिटल पूछी जाती है इसकी, तोशाली नाम याद रखना इसका आप लोगों ने, ठीक है। रीजन क्या था आप लोगों का कलिंगा वार लड़ने का, कई बार पूछ लिया जाए आप लोगों को, तो इसमें कुछ रीजन नहीं था। ये क्या था आप लोगों का, अशोक, अशोक को हाथियों से प्यार था, तो ये चाहता था कि हाथी मिल जाए, इसलिए इसने ये लड़ाई लड़ ली। कलिंगा का रूलर कौन हुआ करता था, आपसे पूछेंगे कलिंगा का वार किस किस के बीच में हुआ था, तो याद रखना आप लोगों ने नंदराज एक पर्सन होगा इसके साथ, ठीक है। सोर्स अगर आप लोगों से पूछे जाएं कि नंदराज के बारे में या कलिंगा बार के बारे में कहाँ से सोर्स आप लोगों को प्राप्त हुए हैं, तो सोर्स आप लोग ध्यान में रखिए, एलिफेंट, एलिफेंट केव इंस्क्रिप्शन, सब एक एक वर्ड इसका इंपॉर्टेंट है इस पूरे का, इसमें क्वेश्चन जरूर बनेंगे आप लोगों को। एलिफेंट केव इंस्क्रिप्शन, ठीक है, हाथी गुफा अभिलेख आप लोगों के उड़ीसा में ही प्राप्त हुए थे, कलिंगा में। उनसे पता चला है कि वहां पे एक नंदराज नामक राजा हुआ करता था, जिसने आप लोगों के अशोक को हाथी देने से मना किया था, जिस कारण गुस्से में आके अशोक ने कलिंगा के ऊपर अटैक किया था और कलिंगा वार के नाम से ये फेमस हुई थी। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो हाथी केव इंस्क्रिप्शन है इनको किसके द्वारा लिखवाया गया है, तो याद रखना आप लोगों ने एक पर्सन होगा खारवेल, खारवेल। अब खारवेल कौन है आप लोगों का, यह एक फेमस रूलर होगा किस वंश का, चेंदी डायनेस्टी, चेंदी शासक होगा ये आप लोगों का, चेंदी वंश का।
ठीक है, कलिंगा वार काफी बार सुना है, तो इसके बारे में और चीज जान लीजिए कि अशोक का यहाँ से मन क्यों अलग हुआ था खून खराबे से, क्योंकि इस बार में, इस युद्ध में कम से कम एक लाख लोगों की मृत्यु हुई थी। ठीक है, सॉरी डेढ़ लाख, एक लाख लोगों की मृत्यु हुई थी। और डेढ़ लाख कौन थे? डेढ़ लाख को बंदी बना लिया था। One point like five lakh arrested by Ashoka, ये भी ध्यान रखना। ठीक है, अब इसके बाद आप लोगों से पूछा जाता है कि कौन सा युद्ध लड़ने के बाद अशोका के द्वारा Bodh dharma को अपनाया गया था। तो अशोका ने जब इतने लोगों को मरा हुआ देखा, डेढ़ लाख लोगों को देखा अरेस्ट किए हुए को, तो इसका मन यहाँ से बदलाव हो गया। इसने सदा सदा के लिए हिंसा को त्याग करके किसको अपना लिया? आप लोगों के Bodh dharma को इसने अपना लिया। ठीक है, क्वेश्चन अगर आप लोगों से पूछा जाए कि who gave teaching Bodh dharma to Ashok, Ashok धर्म, अशोक को Bodh dharma की टीचिंग किसने दी थी? नाम याद रखना बंदे का, उपगुप्ता। उपगुप्त नाम का एक पर्सन था। ठीक है, ये तो हो गया टीचिंग देने वाला। अब एक और क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों के एग्जाम में, who turned Ashoka as Buddhist. Ashoka को बुद्ध किसने बनाया, सॉरी बुद्धिस्ट किसने बनाया था, Bodh dharma का पालन करने वाला किसने बनाया था? तो याद रखना आप लोगों ने एक पर्सन का नाम मोगाली, मोगाली पुत्त तिस्ता, ये पर्सन का नाम आप लोगों को पता होना चाहिए, मोगाली पुत-, पुत्ता तिस्ता। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। ओके, जब इसके समय काल में दस पीरियड हो जाते हैं किस चीज़ के, इसके रूलिंग पीरियड के, अशोका के रूलिंग पीरियड के दस साल होने पर अशोक ने कौन सी जगह पे विजिट किया था? तो बोध गया। ये भी इम्पोर्टेंट है। अशोका से क्वेश्चन आता है कि अशोका के द्वारा जो बोध गया की यात्रा की गई थी वो कौन से पीरियड में की गई थी? दसवें पीरियड में, इसके रूलिंग पीरियड की। ठीक है, बीसवें साल में जब ये पर्सन अपना मतलब बीसवें साल में चल रहा था अपने शासनकाल में, तो ये कहाँ पे चला गया था? He went to Lumbini, he went to Lumbini, ये लुम्बिनी ग्राम में चला गया था। अब लुम्बिनी ग्राम आप लोगों को पता है, लुम्बिनी ग्राम है आप लोगों का जहाँ पे आप लोगों के महात्मा बुद्ध थे, उनका जन्म हुआ था, ठीक है। और इस पर्सन के द्वारा एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि अपने समय काल में अशोक के द्वारा कौन सी जगह को टैक्स फ्री किया गया था, तो टैक्स फ्री इसने किया था किसको? लुम्बिनी नामक क्षेत्र को, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा और क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा आप लोगों को क्वेश्चन मैंने पहले ही बता दिया था कि Ashoka के द्वारा थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल का भी ऑर्गेनाइजेशन करवाएगा। तो पूछेंगे आपसे कि Ashoka के द्वारा कौन सी बुद्धिस्ट काउंसिल का ऑर्गेनाइज आयोजन करवाया गया था? थर्ड वाले का, ठीक है। कहाँ पे? मगध की राजधानी पाटलिपुत्र में। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट हुआ था, इसमें अशोक के द्वारा थर्ड पिटक को ऐड किया गया था। थर्ड पिटक बौद्ध पवित्र बौद्ध ग्रंथ को पिटक कहा जाता है और इसका नाम क्या था? इसका नाम था अभिधम्म पत्तिका, ठीक है, अभिधम्म पत्तिका, ठीक है। तो ये याद रखना, या अब, अब अभिधम्म पिटक भी कह सकते हैं या पत्तिका भी कह सकते हैं, कुछ भी, ठीक है। तो याद रखना अभिधम्म पिटक या अभिधम्म पत्तिका, तो ये इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए है। इसके बाद आप लोगों से क्वेश्चन कुछ और पूछा जाएगा। आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अशोक के द्वारा अपने इस जीवन काल में कितने धर्मों को अपनाया था। इस पर्सन के द्वारा थ्री तीन धर्मों को फॉलो किया गया था। अब ये तीनों के बारे में याद रख लीजिए कौन कौन से होंगे। सबसे पहले कलिंग वार से पहले ये पर्सन आपका शिव धर्म को फॉलो करता था, ठीक है, शिव धर्म बिफोर कलिंग। अब क्वेश्चन बनेगा यहाँ से कि कलिंग वार से पहले अशोक ने कौन से धर्म को फॉलो करता था? एक धार्मिक, वैसे तो धार्मिक एक पर्सन था ये। उसके बाद कलिंग वार के बाद इसने बौद्ध धर्म को अपना लिया। फिर आप लोगों ने याद रखना है जीवन के अंतिम पड़ाव में या जीवन के अंतिम समय में इसके द्वारा आजीवक संप्रदाय धर्म को भी अपनाया था। आजीवक संप्रदाय। अब यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जाता है, आपसे पूछा जाएगा कि एंशिएंट हिस्ट्री या प्राचीन इतिहास में ऐसा कौन सा धर्म था जिसमें कर्म की बजाय कर्म की बजाय भाग्य को ज़्यादा महत्वता दी जाती थी। तो यही आप लोगों का होगा, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट है, ओके। इसके बाद आप लोगों से और क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये अपने ला, अ, अंतिम समय में, the last period of his life, इसने आप लोगों का ये जो आप लोगों का आजीवक संप्रदाय है इसको अपनाया था। आजीवक संप्रदाय में एक चीज़ याद रखना, आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि किस धर्म को या किस संप्रदाय को अशोक के द्वारा डोनेट की गई थी वारोवार केव्स, वारोवार गुफाएं किसको इसने दी थी? आजीवक संप्रदाय को, ठीक है, आजीवक संप्रदाय को इसने ये केव्स दान में दे दी थी, ठीक है। इसके द्वारा और कुछ काम किए गए थे, मैंने आप लोगों को कहा था ही प्रोहिबिटेड एनिमल सेक्रीफाइस, जो आप लोगों के पशुवध होता है उसके ऊपर इसने, पशु बलि के ऊपर इसने निषेध लगा दिया था। इसके बाद आपसे एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा, who is the first ruler who build national park, he is the first ruler who build national park. इसके द्वारा नेशनल पार्क को भी बनाया गया था। इसके द्वारा कौन सी, अ, जो, अ, शहर है उसको खोजा गया था? He founded a city, he founded a city name is Srinagar, Srinagar. इसके द्वारा दो स्तूप भी बिल्ट किए गए थे, ही बिल्ट टू स्तूपास। तो वो स्तूप कौन कौन से थे आप लोगों के? तो याद रखना आप लोगों ने, एक होगा बारह बुद्धम स्तूप, बारह बंदुम स्तूप, और एक आप लोगों ने याद रखना है, एक और इम्पोर्टेंट है। एक तो आप लोगों को मैंने क्या कहा, एक तो बारह बुद्धम स्तूप बताया, ठीक है, नहीं बारह बुद्धम स्तूप इसके द्वारा नहीं था, इसके द्वारा कौन कौन से थे, हाँ पहले ये लिखो, इसके द्वारा जो किए गए थे लिख लीजिए, मैं यहाँ लिखवाता हूँ। इसके द्वारा लिखे गए थे, इसके द्वारा दो स्तूप बनाए गए थे, एक था सांची का स्तूप, क्योंकि इसने इंडिया के बाहर तो नहीं बनाए थे, सांची स्तूप, ठीक है, ये है। आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया था, मुझे उसका याद आ रहा था तो मैंने उससे बात, भारत का सबसे बड़ा स्तूप कौन सा है, तो आपने याद रखना है सांची स्तूप, ठीक है। और जो मैं आप लोगों को बताना चाहता था वो आपका वर्ल्ड का होगा। ये जो आपको बारह वधुम स्तूप लिखवाया है ये वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट है, और वर्ल्ड का, ठीक है, वर्ल्ड लॉन्गेस्ट स्तूप। और ये आप लोगों का इंडोनेशिया में स्टैटिक जीके में क्वेश्चन आ गया था एक बार, तो मुझे याद आ गया इसका नाम, ठीक है। इसके बाद और कौन सा बनाया गया था, ये इसने सांची स्तूप बनाया था, और ये जो दूसरा बनाया था आपका, इसका नाम था धमेक स्तूपा, धमेक स्तूप, ठीक है, यूपी के सारनाथ में बनाया गया है, ये इंपॉर्टेंट है। स्टैटिक जीके में पूछा जाता है कि सारनाथ में कौन सा स्तूप अशोक के द्वारा बनाया गया था, तो इसका नाम याद रखना आप लोगों ने, इसको गलत मत करके आना। इसके अलावा और क्या चीज़ें हैं इसके? हाँ, एक और क्वेश्चन पूछा जाता है एक आप लोगों को, आप लोगों से क्वेश्चन देखो, स्टार्टिंग का मैंने आप लोगों को मौर्य डायनेस्टी में क्या बताया, चंद्रगुप्त, ठीक है। अंतिम पूछ लेंगे आप लोगों से, बाकी जो मैंने आप लोगों को दो तीन नाम बताए उनको याद रखना। अंतिम पूछ लेंगे who was the last ruler of Maurya dynasty, ठीक है। तो ये मौर्य डायनेस्टी आप लोगों का कौन था, तो इसका आप लोगों ने याद रखना, इसका नाम था last ruler of Maurya dynasty Brihadratha, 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 या आप हिंदी में भी लिख सकते हो बृहद्रथ, ऐसे लिखा जाएगा हिंदी में, ठीक है। तो ये याद रखना आप लोगों ने, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन जाएगा। इसका एक ना सेनापति होता था, अगर कहीं से पूछ ले, इसका आर्मी कमांडर हुआ करता था सेनापति, जिसका नाम होगा आप लोगों का पुष्यमित्र शुंग, पुष्यमित्र शुंग। और ये जो आप लोगों का पुष्यमित्र शुंग होगा, ये क्या करेगा, बृहदर्थ को क्या कर देगा, मार देगा। He killed Brihadratha. आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मौर्य वंश का सर्वनाश करने वाले पर्सन का क्या नाम था। देखो क्वेश्चन अगर घुमाना हो ऐसे भी घुमा घुमा सकता है। जब आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सी डायनेस्टी का पर्सन था जिसने मौर्य वंश का सत्यानाश कर दिया था, सर्वनाश कर दिया था। शुंग डायनेस्टी का बंदा था जिसका नाम था पुष्यमित्र, अंतिम बृहदर्थ, ठीक है। तो ये याद रखेंगे आप लोग। तो हमने अभी पढ़ा मौर्यन डायनेस्टी, कल से हम क्या पढ़ना स्टार्ट करेंगे, पोस्ट मौर्यन पीरियड, मौर्योत्तर काल, ठीक है, जिसमें हम पढ़ेंगे आप लोगों की सबसे पहली डायनेस्टी जो आप लोगों की होगी एक ब्राह्मण डायनेस्टी, जिसमें शुंग नाम का एक बंदा होगा जिसका नाम होगा पुष्यमित्र शुंग। ये यहाँ पे एक डायनेस्टी की स्थापना करेगा, क्या नाम होगा उसका, शुंग डायनेस्टी, ठीक है। तो इसको पढ़ेंगे हम। तो इसका जो लास्ट पीरियड रहेगा 185 बीसी तक ये पर्सन था उसके बाद, ठीक है जी। फिर मिलते हैं कल की क्लास में। कोई भी डॉक्यूमेंट, कोई भी आप लोगों का क्वेश्चन होगा तो मुझे मैसेज करना, ठीक है। यही आप लोगों का, अच्छा इससे क्वेश्चन देख लो क्या बनेंगे। आप लोगों से क्वेश्चन पूछेगा Bodh dharma का विनाशक कौन था, मैंने आप लोगों को जो क्वेश्चन बताया वैसे ही याद रखना, लिख लेना साइड में। Bodh dharma का विनाशक यही बंदा था क्योंकि ये ब्राह्मणों को मानता था, और Bodh dharma ने तो आपको पता ही है ब्राह्मणों का क्या हाल कर रखा था। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि Ashoka के द्वारा जो आप लोगों के चौरासी हजार स्तूप बनाए गए थे उनको डिस्ट्रॉयर कौन था, यही था। मौर्य डायनेस्टी का सर्वनाश करने वाला भी यही था, ठीक है। तो ये कल पढ़ते हैं, कल मैं आप लोगों को डिटेल में पढ़ाऊंगा। Thank you so much, good night to all of you. कल की क्लास में मिलेंगे, धन्यवाद।